इस बिज़नेस को करके मैं बहुत खुश हूँ, जो कि जो लोग आज मुझसे पूछते हैं, मेरे से पूछते हैं कि भाई क्या मैं इस बिज़नेस को करूँ, कितना इसमें प्रॉफिट है, कितना लॉस है, क्या ये इस बिज़नेस में अपना फ्यूचर देख सकते हैं। तो भाई मैं उन सब के लिए मैं कहना चाहता हूँ कि एक बार आप मेरे पास आकर के मेरे को आप देख लो कि कहाँ से कहाँ तक मैं गया हूँ, फिर आप इसके बारे में डिसाइड करना कि क्या आप इस बिज़नेस के लायक हो या नहीं। क्योंकि मैं इस बिज़नेस को करके बहुत खुश हूँ और बहुत मैं ग्रो कर रहा हूँ। दोस्तों आज मैं आप सबको Paper plate business के बारे में एक ऐसी सच्चाई बताने वाला हूँ जो कि आप लोग को कोई नहीं बताया होगा। कम इन्वेस्टमेंट में ज़्यादा प्रॉफिट कैसे करें, आज मैं आप सबको वो काला सच बताने वाला हूँ जो कि ना तो कोई मशीन वाला बताता है, ना ही तो कोई दुकानदार बताता है और ना ही तो कोई मटेरियल वाला बताता है। लेकिन ये मैं अपना एक्सपीरियंस मैं आपको बता रहा हूँ, बहुत ही सटीक बताने वाला हूँ, जिससे कि आप भी अपने बिजनेस में ग्रो कर सकते हैं और आप भी डबल इनकम कमा सकते हैं।
तो इसीलिए और भी नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें।
और कैसे कमाएंगे ये हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। तो हेलो दोस्तों, नमस्कार, मेरा नाम है सुनील और आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरे इस यूट्यूब चैनल पे।
और इस वीडियो से आपको क्या सीखने को मिला आप मेरे को कमेंट बॉक्स में जरूर मैसेज करें कि क्या ये बात सच है या झूठ है।
दोस्तों आज हम आप सबको ये बात बताने वाले हैं कि ताकि आप भी अपने बिजनेस को आगे कर सकें कि कैसे हम कम इन्वेस्टमेंट में ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकते हैं और ज़्यादा इनकम कर सकते हैं, ताकि हम भी अपनी फैक्ट्री एक अच्छा सा बना सके और हम भी मार्केट में अपना नाम कमा सके।
तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।
क्योंकि ये सब अंदर की बात कोई नहीं बताता है और आज मैं आपको वो काला सच बताने वाला हूँ जो कि आपको एकदम से हिला देगा। और ये री और ये एकदम रियल बात है, 110%, 110% ये बात सच है कि ये आखिर में कैसे होता है। आप कभी गौर किए हो कि जैसे ही रेट बढ़ने वाला होता है तो दुकानदार आपको कॉल करके आपसे रेट पूछता है और आपसे माल भी लेता है। और वही दुकानदार के पास जब आप जाते थे तो वो आपको भाव भी नहीं देता था। बहुत लोगों के साथ ये चीज़ होता है और मेरे साथ तो कई बार हुआ है। और आज मैं ये आपको अपनी एक्सपीरियंस बता रहा हूँ कि कैसे दुकानदार अपना पेट भरता है और आप लोग का लंका लगाता है। हमेशा दुकानदार आप लोग से झूठ बोलता है कि ये जो आप रेट हमें दे रहे हो ये रेट नहीं मिलता है, इससे कम रेट में हमें कोई दे जाता है। जैसे कि जब भी आप किसी दुकानदार के पास जाते हो कि सर ये आइटम हम बनाते हैं, वो आपसे रेट पूछता है, आप अपना रेट बताते हो, फिर वो तुरंत आपको ये बात बता देता है कि नहीं इससे सस्ता में हमें माल आ रहा है, तो आपका दिमाग ख़राब होता है और आप वहाँ से लौट जाते हो। और जब रेट बढ़ता है तो वही दुकानदार फिर आपको कॉल करके पूछता है कि क्या रेट है, और जब आप रेट बताते हो तो वो आपसे माल मंगवा लेता है। आखिर कैसे ये चीज़ होता है ये आज हम आपको बताएंगे कि क्या सच है इसके पीछे। तो जैसे कि हम लोग को ये चीज़ पता कब चलता है कि पेपर का रेट बढ़ गया, raw material का रेट बढ़ गया। जैसे कि अब हम raw material का अपडेट देते हैं तो आप लोगों को पता चलता है। इससे पहले आप लोगों को कैसे पता चलता था, या हम अपनी ही बात बताते हैं। हमें पहले ऐसा कोई वीडियो नहीं बनाने वाले थे जो कि raw material का अपडेट देते हों, और हम इस तरह का वीडियो बनाना शुरू किए इसी वजह से। तो जब हमें इस तरह का वीडियो नहीं मिलता था तो हमें ये चीज़ पता कब चलता, जब हम raw material लेने जाते तब। और raw material लेने कब जाते, जब हम अपना पिछला माल सारा बेच देते और बेचने के बाद जब मेरे पास पैसा आता तब हम जाते थे raw material लेने के लिए। तो पता चला कि रेट तो बढ़ गया है। उस टाइम हमारा दिमाग ख़राब होता है कि यार माल तो अभी पीछे लाए थे हम सस्ता में और आज इतना महंगा हो गया है। तो हम वहाँ पे पछताते हैं बाद में कि हमारे साथ ये क्या हो गया। लेकिन पेपर वाले को तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन हमें दुकानदार हमसे माल कह, कैसे पहले मंगवा लेता है कि आप हमें थाली दोना दे दें, ये हम आपको बताते हैं। मेन मुद्दा ये है। तो ये उनको पता चलने का रीज़न क्या है, जैसे कि जिन उनके पास भी सामान आता है पेपर से जुड़ा, जैसे कि आपका साबुन का डब्बा हो गया, कार्टून हो गया, या फिर हॉर्लिक्स का कार्टून हो गया, या फिर तेल का जो ऑयल का डब्बा होता है वो हो गया, रिफाइन का, तो वो उनके पास रद्दी स्टॉक होता है कार्टून, वो कबाड़ी वाले को बेचते हैं। और जैसे ही वो कबाड़ी वाले के बीच बीच में बुला के बेचते रहते तो उनके पास ये अपडेट आता रहता है कि पेपर का रेट जैसे कि अभी चल रहा है कुछ और कल हो गया कुछ। अभी एग्जाम्पल हम आपको देते हैं अभी लेटेस्ट दो दिन पहले की, कि दो चार दिन पहले पेपर का रेट रद्दी जो उन लोगों से ख़रीदा जा रहा था वो आठ रुपये के जी, और आज वो रद्दी उनसे बारह रुपये के जी लिया जा रहा है। तो दुकानदार को ये चीज़ पता चल गया कि पेपर का रेट बढ़ रहा है। लेकिन जो छोटे व्यापारी हैं, मटेरियल बेचने वाले, मटेरियल ख़रीदने वाले हैं और ख़रीद के वो प्लेट तैयार करते हैं, उन्हें ये चीज़ नहीं पता होता कि पेपर का रेट बढ़ रहा हो, और वो वैसे में दुकानदार को पता चल गया और प्लेट वाले को पता नहीं चला। तो जब दुकानदार कॉल करता है किसी भी मशीन वाले के पास जिनके पास में माल स्टॉक पड़ा है, तो उनका तो दिल गार्डन गार्डन हो जाता है कि वाह, मेरे पास तो कोई पार्टी का फ़ोन आया, कोई पार्टी आज मेरे पास कॉल करके और हमसे ऑर्डर दिया है, हमें हमसे माल मांगा है, तो वो तो खुश हो जाते हैं। और इसी खुशी के मा-, मारे वो क्या करते हैं कि अपना पिछला रेट उनको बताते हैं जितने पे उनको raw material ख़रीदा जाता है। लेकिन अभी तो raw material बढ़ चुका है, इनको पता नहीं, लेकिन दुकानदार को पता चल चुका है। तो वो कॉल करके और कस्ट पूछ लेते हैं कि क्या रेट है क्या नहीं है। उनको लगा कि हाँ पीछे का ही रेट अभी ये अगला हमें दे रहा है, तो वो झट से आपको ऑर्डर दे देते हैं और बोलते हैं कि बीस बोरा, पचास बोरा, दस बोरा आप हमें दे दो। लेकिन आप तो खुशी के मारे उसको दे आते हो कि मेरे पास ऑर्डर आ गया, लेकिन आप ये नहीं देखते हो कि यार जो बंदा मेरे पास पहले आता नहीं था, हम उसके पास जाते थे फिर भी वो हमें कॉल नहीं कर, बात नहीं करता था या कॉल नहीं करता था, या फिर हमसे वो सही आइडिया नहीं शेयर करता था। आज वो खुद कॉल करके हमसे माल मांग रहा है, तो थोड़ा सा भी आप वहाँ पे नहीं प्लस पॉइंट देखते हैं कि आखिर क्यों वो हमें कॉल किया। और यही रीज़न है आप लोगों का नुकसान का, क्योंकि यदि आपको ये चीज़ एक परसेंट भी डाउट होता तो आप उसे ऑर्डर नहीं उसका लेते, या फिर उसे आप ये बोलते कि हम आपको बाद में रेट बताएंगे या फिर हम बताते थोड़ी देर में, हम बिजी हैं थोड़ा। इस तरह से बोल के अगर फ़ोन कट करके और फिर आप पहले raw material का रेट लेते कि क्या raw material चल रहा है अभी और क्या हम पीछे लाए थे, उसके बाद आप उसे रेट दे तो आपसे ऑर्डर मान लो उस टाइम नहीं मंगवाता, या फिर मंगवाता भी तो थोड़ा मंगवाता। और इसी में आप लोग खुश होकर के उनको अपना माल दे देते हो और वो फिर इसमें फ़ायदा होता है दुकानदार का। तो इसमें आप अपना डबल प्रॉफिट कैसे कर सकते हो? अब हम बात करते हैं कि डबल प्रॉफिट करते कैसे आप। Paper plate business का एक उसूल है कि यदि आप सब्र करते हो, यदि आप धैर्य रखते हो और आप सब जगह का इन्फॉर्मेशन जुटाते रहते हो तो आपको इस चीज़ के बारे में पता चलता और आपको ये नुकसान नहीं होता, क्योंकि जो raw material आप खरीदे थे वो उसका रेट अभी बढ़ चुका, आपके पास माल पड़ा था, रेट उसका बढ़ गया। यदि आप आगे जानकारी लेके रखते और आप उसके बाद आपको पता होता कि raw material हम कल कल लाए थे पचास रुपये के जी, आज चल रहा है साठ रुपये के जी, तो आज रेट बढ़ गया है तो हमें भी अपना माल का रेट बढ़ा देना है। ज़्यादा नहीं, दस रुपये अगर बढ़ा तो हमें कम से कम उसमें पाँच रुपये अपना बढ़ा देना है पिछला माल में, कि ताकि मेरा पाँच रुपये प्रॉफिट भी हो जाए और मेरा कस्टमर भी बन जाए। तो यदि आप इस हिसाब से काम को करते तो आपका प्रॉफिट डबल होता है। जैसे कि हमने स्टार्टिंग में बोला कि कम प्रॉफिट में जा सॉरी कम इन्वेस्टमेंट में ज़्यादा प्रॉफिट आज हम आपको करने को बताएंगे। तो यही होता है कि यदि हम अपडेट लेते रहते हैं raw material का, तो जो रेट हम पीछे मंगाए थे माल, अगर मंगाने के बाद रेट बढ़ गया तो हम भी अपना माल बढ़ा के बेचेंगे, तो ही तो हमें कम प्रॉफिट, कम पूंजी में ज़्यादा प्रॉफिट होगा। यानी कि कम पैसे का हम माल खरीदें और ज़्यादा पैसे का हम बेचें। तो ये होता कब, जब आप सब चीज़ का अपडेट लेते रहते। इसीलिए हम आप लोगों को बोलते हैं कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, ताकि अपडेट जो भी आता है हम आपको अक्सर देते रहते हैं। तो इस चीज़ से आपका क्या होता कि आपको ये फ़ायदा होता। रेट अगर आप चैनल सब्सक्राइब रखते हो तो मेरा वीडियो जाएगा, आपको दिख जाएगा कि रेट पेपर का बढ़ रहा है, तो वहीं पे आपको अपना माल स्टॉक कर देना है कि हमें अभी दो चार दिन माल नहीं बेचना है। जैसे कि जैसे अभी जो है आप लोग स्टॉक मार्केट का वीडियो देखे होंगे यूट्यूब पे, तो उस पर क्या होता है कि मान लो दस रुपये में खरीदे और जैसे उसका रेट बढ़ रहा पंद्रह बीस गया तो वो बेच दिए, यानी बाय करना और सेल करना उनको ये तरीका होता है। तो यही चीज़ आपको Paper plate में भी इस्तेमाल करना होता है या कोई सा भी बिजनेस में इस्तेमाल करना होता है कि जैसे कि यदि हम पेपर खरीदे फिफ्टीन रुपीज़ के जी, यानी पचास रुपये के जी, और जब उसका खरीदने के बाद इत्तेफाक से रेट बढ़ गया हो और वो चला गया सिक्सटीन रुपये के जी यानी साठ रुपये के जी, तो हमें वहाँ पे अपने माल को हिसाब से बेचना है, रेट थोड़ा थोड़ा बढ़ा के बेचना है, उससे मेरा कस्टमर भी बनेगा और प्रॉफिट भी मेरा डबल होता जाएगा। तो ये सब होगा कब? जब आप किसी अच्छे बंदे के साथ जुड़े रहोगे, उनसे कांटेक्ट में रहोगे, उनसे आप टच में रहोगे, तभी तो आपको ये चीज़ का, इस चीज़ का नॉलेज होगा कि कब रेट बढ़ रहा है, कब रेट घट रहा है। यदि आप माल मंगा लिए हो, इसमें एक और भी बेनिफिट होता है अगर आप टच में रहते हो तो, कि जैसे कि आप माल मंगाए फिफ्टीन रुपीज़ के जी और आपका माल स्टॉक पड़ा है और आ और उस टाइम पे अगर रेट घटना शुरू हो गया तो आप उसी टाइम तुरंत अपना माल थोड़ा बहुत उन्नीस बीस करके आप उसको बेच लोगे। और यदि आप माल ले लिए हो और आप टच में नहीं हो और अगर रेट घट गया हो और ज़्यादा घट गया हो और आप अपना माल नहीं बेच पाए तो वहाँ पे आपको ज़्यादा लॉस भी होने का संभावना होता है। तो टच में रहने का आपका दो फ़ायदा होता है। अगर रेट घट रहा हो तो आप रेट टू रेट माल बेच के पैसा निकाल सकते हो और अगर रेट बढ़ रहा हो तो आप उससे डबल इनकम कर सकते हो। टच में रहने का इतने फ़ायदे हैं। किसी जानकार व्यक्ति से टच में रहने का इतने फ़ायदे हैं कि आप सोच भी नहीं सकते हो, या फिर कोई ऐसा आपको प्लेटफॉर्म मिल जाए जिस पे कि आपको अक्सर इस चीज़ के बारे में अपडेट मिलता रहे, कोई बताता रहे तो, तो कितना अच्छा होता है कि हमें बिना किसी के पास गए घर बैठे सब कुछ की जानकारी मिल रहा हो तो कितना बेहतर होता है। तो इसीलिए हम आप लोग से कहते हैं कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखोगे तो आपको इस तरह का नॉलेजेबल मिलता रहेगा वीडियो, ताकि आप अपने काम को आगे बढ़ा सके। और काम में अक्सर तेज़ी लाने का सबसे बड़ा बेनिफिट जो होता है ये यही टाइम होता है लोगों को अपना कस्टमर बनाने का। तो कस्टमर कैसे बनाएं, इसके लिए सबसे बहुत बेस्ट वीडियो ये आज मैं बनाया हूँ। ऐसा वीडियो आज तक मैं कभी किसी भी वीडियो में ऐसी टॉपिक नहीं बताया हूँ, क्योंकि ये चीज़ अपने धीरे-धीरे एक्सपीरियंस के हिसाब से होता है। जैसा आपको इस फील्ड में एक्सपीरियंस होता जाएगा वैसे वैसे आप अपने कंपनी में, अपनी फैक्ट्री में ग्रोथ कर सकते हो और वैसे वैसे आप अपने काम को आगे बढ़ा सकते हो। क्योंकि Paper plate ऐसा एक समुंदर है भाई, रियल बता रहा हूँ, दिल से बता रहा हूँ मैं आपको, ये ऐसा एक समुद्र है जिसमें अगर आप तैरना सीख गए भाई तो ये पूरा समुद्र जो है वो आपका है। पूरा दरिया, पूरा ये जो नदी है, ये जो जमुना है या फिर समुद्र जो कह लो आप, इस पूरे समुद्र का मालिक आप खुद हो जाओगे यदि आपको इसमें तैरना अच्छे तरीके से आ गया तो। और रियल बात तो यही है, Paper plate business का ये खासियत यही है कि यदि आपको तैरना नहीं आया और आप समुद्र में छलांग लगा दिए हो तो 110% बात ये आप मेरा लिख के रख लो कि आप डूब जाओगे।
आप कभी नहीं उभरोगे, आप कभी नहीं सक्सेस हो पाओगे यदि आपको तैरना नहीं आता है। लेकिन भाई मैं तो आपको सिखा रहा हूँ यार, एक एक पॉइंट मैं आप लोगों को बताता हूँ और ऐसे ऐसे टॉपिक बताता हूँ कि जिससे कि आप अपने काम को बहुत ही अच्छे से आगे बढ़ा सकते हो। लेकिन फिर भी आप धोखा खा रहे हो, आप ऐसे लोगों के पास जा रहे हो जहाँ पे आपको कुछ सीखना मिले ना तो कोई नॉलेज मिलता है, और आप वहाँ पे फंस जाते हो सिर्फ सस्ता की वजह से। मेरे पास थोड़ा सा महंगा तो पड़ेगा, लेकिन आपको चीज़ जेन्युइन मिलेगा और वो मिलेगा जो कि आप कहीं से और से आप नहीं ले सकते, वो चीज़ आपको मेरे पास मिलेगा। और ये एक सच्चाई बात है कि यदि आप जेन्युइन सामान लेंगे तो आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा चार्ज तो देना ही पड़ेगा। अगर आप चाहते हो कि सब कुछ मेरा सस्ता में हो जाए तो सस्ता वाला अक्सर डूब जाते हैं, कभी नहीं उभरते हैं, क्योंकि उनको सस्ता में जो भी दे रहा हो तो वो अपना ही प्रॉफिट लेता है, उसके बाद ही आपको देता है। तो आप उसी जगह से आप अपना परचेस करें सामान जहाँ पे आपको भरोसा हो, विश्वास हो। और ये नहीं कि एक ही बंदा गलत होता है, गलत दोनों होता है। तो ऐसा काम करोगे थोड़ा सा आप खुद ही नॉर्मल रहो सामने वाले से, उसमें ज़्यादा बेनिफिट है। हम स्टार्टिंग में बहुत ज़्यादा फेलियर का सामना किए हैं, नुकसान का सामना किए, लेकिन फिर भी हम उस बंदे से सीखते रहें कि कल को आज नहीं कल तो हम उससे आगे निकलेंगे। और आज हम अपने इस बिजनेस में, अपने एरिए में पांच बंदे से मैं बराबरी पे आ चुका हूँ, जो कि पाँच फाइव टॉप में वो सब थे जब हम यहाँ पे आए थे तो। लेकिन हम अपने बुद्धि से, अपने दिमाग से और अपना एक्सपीरियंस से आज हम उन पांचों से ऊपर में आ चुके हैं, जो कि वो पांचों लोग मेरे पास कॉल कर कर के अब मेरे से हाल चाल पूछते हैं, जो कि कभी मेरे साथ हम उनके यहाँ से मटेरियल ख़रीद के लाया करते थे और वो मेरे इतना नुकसान करवाते थे कि मत पूछो। लेकिन फिर भी हम उनको किसी तरह हैंडल किए और उन्हीं से सीखते सीखते आज हम उस मुकाम तक पहुँचे कि वो सब मेरे को अब अपना दोस्त, अपना भाई, अपना यार बताते हैं कि भाई वो तो मेरा दोस्त है, वो मेरा फ्रेंड है, वो मेरा बहुत ही करीबी यार है, दोस्त है, ऐसे लोग बताते हैं एक दूसरे से। तो ये चीज़ जो इज्जत हम कमाए हैं, बहुत नुकसान करके कमाए हैं, लेकिन आज वो सबका भरपाई हम कर लिए हैं कि जितना भी मेरा नुकसान हुआ है आज सब भरपाई मेरा हो चुका है। और बहुत खुश हूँ मैं इस बिज़नेस से, इस बिज़नेस को करके मैं बहुत खुश हूँ। जो कि जो लोग आज मुझसे पूछते हैं, मेरे से पूछते हैं कि भाई क्या मैं इस बिज़नेस को करूँ, कितना इसमें प्रॉफिट है, कितना लॉस है, क्या ये इस बिज़नेस में अपना फ्यूचर देख सकते हैं, तो भाई मैं उन सब के लिए मैं कहना चाहता हूँ कि एक बार आप मेरे पास आकर के मेरे को आप देख लो कि कहाँ से कहाँ तक मैं गया हूँ, फिर आप इसके बारे में डिसाइड करना कि क्या आप इस बिज़नेस के लायक हो या नहीं। क्योंकि मैं इस बिज़नेस को करके बहुत खुश हूँ और बहुत मैं ग्रो कर रहा हूँ। इसलिए मैं आप सबसे कहता हूँ कि आप लोग जुड़ के रहें, आप लोग हमसे जुड़ के रहें और जितना आप सीखना चाहें सीख सकते हैं, लेकिन आप कॉल पे सॉरी नहीं सिखा पाएंगे। आप मेरे पास अगर आते हो तो आपको ज़रूर सीखने को मिलेगा, या फिर मेरे वीडियो देखते हो तो आपको उससे भी सीखने को मिलेगा। तो ये वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, ज़्यादा मैं अगर एक्सप्लेन करता हूँ तो फिर आप लोग को बोरिंग बोरिंग लगेगा, क्योंकि बहुत लोग बोलते हैं कि वीडियो आप छोटा बनाओ, लेकिन क्या करें भाई, छोटा छोटा वीडियो बनाएंगे तो आपको हम पूरा एक्सप्लेन कर भी नहीं पाएंगे। तो इसीलिए और भी नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें। और इस वीडियो से आपको क्या सीखने को मिला आप मेरे को कमेंट बॉक्स में ज़रूर मैसेज करें कि क्या ये बात सच है या झूठ है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।